काहा पैबु आपने भैय या इमली घोटई हैं जी बाग में पैबु आमे के पत्ता कोई ठंडा पानी जी बाग में पईवों आमे के पत को आ ठंडा पानी जी आमा भेजी हैं आपने भाईया इमली घोटाई हैं जी लाल पीर सड़िया भाईया मा थे उड़ाई हैं जी लाल पीर सड़िया भाईया मा थे उड़ाई हैं जी कड़ी कड़ी नोट भाईया हाथ में धर रही हैं जी कड़ी कड़ी नोट भाईया हाथ में धर रही हैं जी नमस्ते आप सभी को अगले हमारे रसमें इमली घोटाई इमली घोटाने का जो रसम है वो मामा जी का है मतलब भाई बहन यह जो गित सुना आपने यह एक बहन गा रही अपने भाई के लिए कि कैसे मेरा इमली घोटेगा तो भाईया आते हैं इमली घोटाने के लिए उसमें आम के पत्ते का ग्यूज किया जाता है और ठंडे पानी का बिसिकली जो उनकी भतीजी है मामा की भतीजी मतलब बहन की बेटी वो अपने दाथ से कोट कर अपने मा के इस पर ठोकती है और फिर जो मामा है वो ठंडा पानी गिरा कर ऐसे अंचुरी इसे बलते हैं दोनों हाथ का टोरी बना कर अंचुरी से वो पानी पीती है तो भाई पूछते हैं जोड़ाई लू भही नी तो बहन बोलती है हाँ भाईया तो इस तरह के से चार से पांच बात ये रिपीट होता है सेम प्रोसेस और इस तरह के से इसको इमली घोटाना कहते हैं तो जब इमली घोटता है यानि कि जब लड़की की मा और उसके मामा इमली घोटाते हैं तब उन लड़की के जो बुआ हैं वो उस मामा को चैन से कड़े नी देती हैं वो उसके उपर चले नी सूप कड़ा ही सब लाकर जैसे बिसिकली छेड़ना होता है क्योंकि लड़की के मामा का जो रिस्ता उसके गुवा से छेड़ छाड़ का होता है क्योंकि ये रिस्ता ही कुछ ऐसा है जैसे जीजा साली का होता है वैसे ये रिस्ता होता है दोनों आपस में खोब नोग जोग होता है काफी एक दूसरे को छेरने वाला काम होता है और बहुत ही इंटरस्टिंग होता है मज़ेदार होता है और इस तरह कैसे और कुछ नेग देते हैं जैसे कड़ी-कड़ी नोट मैंने बताया तो नेग में कुछ गोल्ड साड़ी आते हैं उसके ननीहाल से जूल्डी आती है पैस और जब यह सब हो रहा होता है तो जब बुआ पक्ष है मतलब लड़की का जो ददिहाल पच्छे वहां की ओरते गीत गाती है मामा हाली हाली मामा हाली हाली इमली घोटावए मामा मामा हाली हाली जैसन कुकूरा के पूँच ओसन मामा जी के मूँच मामा हाली हाली मामा हाली हाली इमली घोटावाए मामा मामा हाली हाली जैसन मामा जी का पेट ओसन इंडिया का गेट मामा हाली हाली मामा हाली हाली इमली घोटावाए मामा मामा हाली हाली मामा हाली हाली मतलब ऐसे और बना बना कर कई चीजे मजाक में इसको भी एक हासपरदा पले सकते हैं इसमें यह काफी इंटरस्टिंग होता है चलनी, सुमू मतलब जो भी ऐसे चीजे होती है सब उनके उपर लाकर रखने लगती है नो भूवा लोग मामा जी के उपर और उनको परिशान कर देगा सिलसिला जारी रहता है जब तक कोई इमली घुटाने लेते हैं और चैन से नहीं करने देना है वही इनका लख्य होता है तो काफी इंटरस्टिंग होता है इसमें बेसिकली मामा का बहुत इंपोर्टेंट रूल होता है कि वह अपनी बेहन की बेटी मतलब जो लड़की है उसके मामा है तो बेहन की बेटी हुई तो बेहन की बेटी के लिए सब करते है